नमस्कार, आप देख रहे हैं तेज, आपके साथ मैं हूं निदा अहमद और मेरे साथ इस वक्त मौजूद है यहाँ पर ज्योतिषाचार्य जी प्रतीक भट्ट जी। प्रतीक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आज जिस तरह से कुंभ का आगाज हुआ है, अब आगे क्या कुछ खास होने वाला है और इस बार का कुंभ जो है वो क्यों है खास। प्रतीक जी।
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि संक्रांति है और संक्रांति क्या होती है पहले उसे समझ लीजिए।
हम्म
ऐसा नहीं है कि संक्रांति सिर्फ साल में एक ही बार होती है जिसे हम आज जोर शोर से मना रहे हैं। जब भी सूर्य अपनी राशि से किसी दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं तो उसको कहा जाता है संक्रांति। और मकर संक्रांति का मतलब है मकर में जाना, संक्रांति का मतलब होता है जाना। तो इस तरह से 12 राशियां हुई और सूर्य देव 12 बार संक्रांति करते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण संक्रांति जो जानी जाती है वो मकर संक्रांति जानी जाती है। और दूसरी संक्रांति जो कि जुलाई माह में होती है उसे कहते हैं कर्क संक्रांति। तो ये दो संक्रांति बहुत महत्वपूर्ण है। अब इसको समझ लीजिए क्यों महत्वपूर्ण है, आखिर क्या मामला है जिस चक्कर में इसको इतना इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है। देखिए, कहा जाता है जुलाई के बाद देवता पलायन कर जाते हैं और दक-, सूर्य दक्षिणायन हो जाते हैं, मतलब दक्षिण ध्रुव की तरफ मुड़ जाते हैं, जिस वजह से अच्छे काम, शादी विवाह, इन सब पर रोक लग जाता है। और 15 जनवरी के आसपास जब खड़मास भी खत्म हो रहा होता है और मकर संक्रांति का अवसर आता है, तब वापस सूर्य मकर संक्रांति पर आने के बाद, मर-, मकर मतलब मकर राशि और संक्रांति मतलब उस पर जाना, उस पर जाने के बाद शुभ काम के लिए परमिशन दे देते हैं, इसलिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। और वैसे भी इस बार संक्रांति नौका पर सवार होकर आई है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। <laughs> तो नौका पर देखिए एक अद्भुत संयोग हुआ है इस बार, हर बार ऐसा नहीं होता है।
पूरे 718 साल बाद ये संयोग
जी, पूरे 718 साल बाद नौका किसका प्रतीक है, कहाँ चलती है? जल पर। और आज हम स्नान का ही सबसे ज्यादा महत्व है, इसलिए कहीं ना कहीं ये संक्रांति का महत्व बढ़ जाता है। अब मैं आपको एक ऐतिहासिक पुरानी घटना भी बता देता हूं कि मकर संक्रांति इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। कहा जाता है जब महाभारत हुआ और भीष्म पितामह को कहीं ना कहीं बाणों से छलनी कर दिया गया, तब भी उन्होंने 6 महीने तक अपने प्राण नहीं त्यागे थे, इसलिए क्योंकि वो सूर्य के उत्तरायण जाने का वेट कर रहे थे, इंतजार कर रहे थे।
इंतजार कर रहे हैं जी।
क्योंकि कहा जाता है जब सूर्य उत्तरायण हो जाते हैं तब देवता प्रसन्न हो जाते हैं, मन में शुद्धि हो जाती है, तन में शुद्धि हो जाती है। तो इतनी महत्वपूर्ण है ये मकर संक्रांति।
बिल्कुल, इस बार अगर हम बात करें बाकी और पिछले सालों की, और इस बार क्योंकि सात सौ अट्ठारह साल बाद ये संयोग बन रहा है और स्पेशली आज जिस तरीके से इस बार का जो कि शाही कुंभ एक अलग ही अंदाज में नजर आ रहा है, जिस तरीके से तैयारियां देखी जा रही हैं वो एक अलग अंदाज में, तो पिछले बाकी सालों के मुकाबले क्या कुछ खास इस बार आप देख रहे हैं?
जी जी देखिए, इस बार खास दो चीजें हैं। पहली तो नौका पे आ रही जिस पे हमने चर्चा करी, दूसरा कुंभ।
हम्म
कुंभ मतलब होता है घड़ा। इसके पीछे की भी कहानी मैं आपको बताऊंगा, क्यों इसे कुंभ कहते हैं, क्यों इसका नाम कुंभ पड़ा और क्यों सिर्फ चार जगह ही मनाते हैं कुंभ मेला।
जी हम्म
लेकिन उनमें से प्रयाग सबसे महत्वपूर्ण है।
हम्म
कहा जाता है, विष्णु पुराण में यह लिखा है कि जहां पर तीनों नदियों का मिलन हो और जहां पे भगवान स्वयं अवतरित हों, उनका अवतार हो, ऐसी जगह पर सर्वश्रेष्ठ माना जाता है स्नान करना।
हम्म
तो यही चार जगह हैं, हरिद्वार, कहीं ना कहीं उज्जैन, प्रयाग, वाराणसी। तो इसमें से प्रयाग सबसे महत्वपूर्ण हो जाती है इसी वजह से, क्योंकि यहाँ पे तीनों नदियों का संगम है, गंगा, यमुना, सरस्वती, गोदावरी सब यहाँ आके मिलती हैं, इसीलिए संगम नगरी भी इसे कहा जाता है। और यहाँ से स्नान करना और जगहों पे कुंभ स्नान से ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है।
जी, जो लोग यहाँ पर पहुँच रहे हैं हर किसी की उम्मीद है, इसी उम्मीद के साथ पहुँच रहे हैं कि एक बार वो आस्था की डुबकी लगाएं और शाही स्नान के वो गवाह बने। तो शाही स्नान करने से पहले किसी तरह की कोई एहतियात या कुछ आप बताना चाहेंगे, कोई एक मैसेज?
सबसे आसान मैसेज होता है ज्योतिषी और वैदिक के हिसाब से, धर्म के हिसाब से आप पवित्र मन से डुबकी लगाएं।
हम्म
उस समय आपके मन में कोई विचार नहीं आने चाहिए। उसी के साथ साथ ये आस्था का संगम है, तो उस समय मन में आस्था होनी चाहिए। सूर्यदेव इस पृथ्वी को चलाने वाले हैं, इस धरती को चलाने वाले हैं, आत्मसम्मान पिता के कारक हैं, प्राणवायु के कारक हैं। तो जब उनको अर्घ दें तो खास तौर से अर्घ ऐसे दें कि जो धारा आ रही हो उस पे जो किरणें हैं वो आपके बॉडी में प्रवेश करें।
हम्म
मतलब अपने हाथ को थोड़ा ऊपर ले जाकर अर्घ दें, जिससे कि पूरी धारा आप अपने आंखों से देख सके और उनकी सूर्यदेव की जो पहली किरण है वो आपके बॉडी में प्रवेश कर सके।
वो आप हम्म
तो ये दो चीजें आप ध्यान रखिए, एक तो को विचार नहीं रखने हैं और अर्घ ऐसे देनी है। और खास तौर से कहा जाता है जिनकी कुंडली में सूर्य कुपित हैं, कुपित मतलब खराब हैं अगर, तो उनके लिए तो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है आज के दिन सूर्यदेव को जल देना और स्नान करना।
बिल्कुल सही कहा आपने। और ख़ासतौर पर अगर हम सूर्यदेव का जिक्र यहाँ पर हो रहा है तो उनको प्रसन्न करने के लिए क्या कुछ और ख़ास करना चाहिए?
देखिए, सूर्यदेव को प्रसन्न करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है उनके कुछ मंत्रों का पाठ।
हम्म
उन्हीं में से कुछ मंत्र ओम भास्कराय नमः, ओम मित्राय नमः, ओम घृणि सूर्याय नमः, इस तरह के मंत्र आप पढ़ सकते हैं। और अब शाही स्नान शुरू हो चुका है, तो शाही स्नान में सूर्यदेव को और प्रसन्न करने के लिए खास तौर से आपको एक चीज और ध्यान रखनी है, अपने पिताजी का सम्मान, घर में बुजुर्ग का सम्मान, और हो सके तो उन्हें भी कुंभ में स्नान जरूर कराइए, बहुत शुभ रहता है। अब एक चीज मैं और बताना चाहूंगा, जो व्यूअर्स हमारे साथ अभी जुड़े हैं, जो तेज के व्यूअर्स हैं, उनके लिए एक खास बात, क्योंकि हर आदमी तो कुंभ में जा नहीं सकता है निदा जी, तो ना हम और आप भी यहाँ दिल्ली में बैठे हैं, तो ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए कि कुंभ के बराबर वरदान, कुंभ के बराबर स्नान के बराबर पुण्य हमें मिल जाए।
बिल्कुल मन जी सही बात।
तो ये महापुण्य कैसे मिलेगा? तो ये महापुण्य मिलने का तरीका है, जब आप अभी नहाने जाएं, नहाने का समय हो रहा है, आपके बच्चे बुजुर्ग जो भी अभी नहाने जाएं, अपने बाल्टी में कुछ जल की बूंदें, गंगा जल की बूंदें डाल लें। ये कहा जाता है अति उत्तम तरीका है कुंभ पे नहाने का, अगर आप डायरेक्ट कुंभ में नहीं जा पा रहे।